दोस्तों अगर आपका PC भी आपको current मारता है याने की शौक देता है अगर आप एक पैंडर लगाते हो या फिर आप उसको छूते हो CPU को अपने कोई भी लोहे वाला पार्ट छूते हो तो आपको current लगता है तो आज आप इस वीडियो को पूरा एंट तक देखते रहे हैं मैं को बताने वाला हूं कि आप इस कंडिशन में क्या कर सकते हैं है हेलो दोस्तों कैसो आप सभी मेरे नाम है गौरव आप देख रहे है टेक्निकल स्पोर्ट परपस और दोस्तों यहां पे हम बात करते हैं आपका अगर PC करेंट मारता है तो इस कंडिशन में आप क्या करेंगे पहले बात तो आपका PC करेंट जो भी मारता है तो वह 90% चांसिस होते है वह आपकी अर्थिंग के वे से मारता है यानि आपके घर में ग्रांडिंग नहीं है अर्थिंग नहीं है तो इसका सलूशन क्या है सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा मतलब आप कैसे चेक करें कि आपको करेंट लगे दूसरा जिजन होता है यहां पर कि अगर आप 3-pin socket भी यूज कर रहे है तो यहां पर आपकी वारेंग गलतो यानि कि आपने मालेजी जो वारेंग कर रखी हो ठीक से नहीं करी हो तो इसकी वेसी आपको करेंट लगता है इसके अलावा दोस्तों यहा है 3-pin वाला ठीक है कुछ लोग 2-pin वाला यूज करते है तो आप वो चेंज कर देजिए मालेजी अगर आप 2-pin वाला यूज कर रहे और आपको करेंट आ रहे है तो पहले आप चेंज कीजिए इसे 3-pin में ठीक है पहले इस तरीकी का एक socket ले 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 जिए अगर आपके problem आ है ठीक है current की और अगर आपने ले रख है उसके बाद भी current की problem आ रही है तो मैं आपको बताता हूं तो अभी आप हमारा switchboard देख सकते है ठीक है इसके अंदर जो इसके लगा हुआ है तो यहाँ पर आप देखते है यह जैसे मैं आपको बताता है यह हमारा फेस होता है तो य यहाँ पर आप देख सकते है मैंने अभी ओन किया और मैंने आप अंदर अभी टेस्टर डाला और यहाँ पर चेक कर लिया तो यहाँ पर आपको current देख रहे है ठीक है और अगर इन दोनों में करोगे आप तो आपको कुछ नहीं देखेगा ना अर्थ में current आएगा ना आपका न्यूटल में current आएगा ठीक है तो इस तरीके सापको इस चीज का ध्यान रखना है दूसरी बात यहाँ पर यह है कि आपको मनली जी बोर्ड का पता चलिए मेरा यह सही है अर्थ सही है यहाँ पर मेरा फेस है मुझे यहाँ पर कोई गड आप है ठीक है टॉप पर आपके आएगी green वायर यानि ground की वायर अर्थ की वायर ठीक है और इस वाले point में यह जो point मैं दिखा रहा हूं आपको इस तरह वैसे घूम के लगएगा इसमें आएगा आपका black color का वायर ठीक है जो है हमारा neutral और यह हमारा face ठीक है तो इसमें आए इस तरीके से लगेगा तो क्या हुआ हमारा अर्थ ही होना चीए ठीक है यह हमारा होना चीए neutral यानि कि यहां पर होना चीए black wire और यह जो होना चीए हमारे red wire ठीक है तो आप ऐसे लगाएंगे ठीक है socket को तो अपनी wiring चेक कर लेजिए तो दोस्तों मालेजिए इसके बाद भ यहां पर गड़ा तो यहां पर दिखाता हूं अभी तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर जो है मैंने अर्थ दिया हूँ आथा लेकिन प्रॉलम क्या थी वह अर्थ जो है काम निकर रहा था यानि जो मेरे आगे से लेक्ट्रिक पोल है उसमें अर्थ थिक से ंर्थ तो मैंने एक वैर ली उसको यहां पर आटाच आप्या और साथ में यहां पर देख सकते है ठीक है और मैस को यह पर गया दिया अब आप सुतरों के ughत्ति है आंळ इंग आयं पर देखेंगे तो यह कौन्ट यह दो एक दो यह तो ключ कि आएख यह इलो एक यह यह जो मेरा अर्थिंग का काम कर रहा है और मेरा जो PC है वो मुझे करेंट नहीं मार रहा है तो इस तरीके से आप भी जुगाड कर लीजिए माले जी जो आपका एलेक्ट्रिक पोल है आगे से आपको अर्थिंग नहीं आ रही है ठीक है तो आप इस कंडिशन में क्या कर सकते आपने जो है इसँ ऽंट रालेरा इसके बनिस्तान से ड़ेया नहीं जय सकते उनलमा की अगट्रिन गुंस कर लात है चैकर लाय है क्या थो करता पए नहीं सकते हैं और क्या सकते अगरा को कटिशन मी आप इसको दुबारेस हील के थीक को ठीक कर सो अगरेश् gor करना है क्या करना है तो वह कुछ न को जुगाड़ आपके में कर देगा वह आपको छोटा सा कहीं न कहीं अर्थ बना के देगा कुछ लोग अपने PC के आसपास भी कील लगा के दिवार पे और अर्थ बना लेते हैं तो वह भी ठीक है लेकिन आप अपना कोई इलेक्ट्रिशन बुला के आसपास ठीक है उससे करवा लेंगे तो आपके लिए ज्यादा बैटर रहेगा दोस्तों अमीद करता हूं आप लोगों कोई वीडियो पसंद आई होगी अगर आप लोगों कोई वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीज कीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ इसके लाव अगर आपको कोई कोशन है तो कॉर्ण वोक्स में आप लिख सकते हैं अगर आप में चल पर न्यू हो तो सब्क्राइब करना बिल्कुल मत बूलिए क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी वीडियो से लिक्या तरता हूं आज के लिए दूस्तों इतना ही मिलता हूं से अगरे वीडियो में धन्यवाद